कभी-कभी घर में बहुत रोटियां बच जाती हैं और इसका क्या करें कुछ समझ नहीं आता है, तो आज हम इन्हीं बची हुई रोटियों से बनाएंगे बहुत ही टेस्टी pyaz kachori roll, जिसे खाने के बाद आप जानबूझ के ज़्यादा रोटियां बनाएंगे। जयपुर की फेमस प्याज कचौड़ी ट्रेडिशनली फ्राई करके बनाई जाती है और इसका जो प्याज का मसाला होता है कुछ अलग तरीके से बनाया जाता है। तो बस इसी टेस्टी प्याज के मसाले का इस्तेमाल करके हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी pyaz kachori roll. तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं। तो टेस्टी प्याज का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम खड़े मसालों को भून लेंगे। तो यहाँ पर कढ़ाई में डालते हैं सबसे पहले हम थोड़ा सा खड़ा धनिया, ये लगभग एक से डेढ़ चम्मच है। फिर इसमें हम जीरा डाल देते हैं और साथ ही में यहाँ पर हम सौंफ भी डाल देंगे। तो बस इन्हीं तीन मसालों का इस्तेमाल करना है और इसे हम मीडियम लो फ्लेम पर रखकर बिल्कुल अच्छे से भुनेंगे। तो यहाँ पे मसालों को बहुत ज़्यादा नहीं भुनना होता है, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे तो इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। कच्चे मसाले जब आप ऐड करते हैं ना तो वैसा फ्लेवर नहीं आता है। तो अगर आपको बिल्कुल बाजार जैसी प्याज कचौरी का मसाला बनाना है तो ये वाला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गया, यहाँ पे मसालों का कलर भी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन ये थोड़े से क्रिस्पी हो गए हैं और बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तो बस हम फ्लेम को बंद करते हैं और इसे हम पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद डालते हैं जार में। अब इसे ग्राइंड कैसे करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हमें इसका बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, यहाँ पर हम इसे बिल्कुल दरदरा ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए मैंने मसालों का बिल्कुल पाउडर नहीं बनाया ना, आप देख रहे हैं इस तरीके से ही हमें दरदरा ग्राइंड करना है जिससे कि इसका बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अब चलिए हम प्याज का टेस्टी मसाला बनाते हैं। तो इसके लिए लेते हैं पैन और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल को यहाँ पे हमें थोड़ा सा गर्म कर लेना है और जैसे यहाँ पे तेल गर्म हो जाएगा इसमें हम डालते हैं सभी मसाले जो कि मैंने पहले बना के रखे हुए थे और इसे भी इस टाइम हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो यहाँ पर हमें कुछ सेकंड ही इसे भुनना है और अब इसमें हम डालते हैं बारीक कटे हुए अदरक और साथ में यहाँ पे बारीक कटे हुए लहसुन भी डाल देंगे और दोनों को बिल्कुल अच्छे से हम तेल के साथ भून लेते हैं। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ कुछ सेकंड के लिए हम अदरक लहसुन को भुनना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और अब इसमें हम डालते हैं बेसन। बेसन डालना बहुत ज़रूरी है, इससे अच्छा फ्लेवर तो आएगा ही, साथ में अच्छी सी बाइंडिंग भी आएगी। और इसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर रखकर अच्छे से भुनेंगे। इस मसाले को जिस तरीके से मैं बना रही हूँ बिल्कुल वैसे ही स्टेप बाय स्टेप इसे फॉलो कीजिए तो आपका मसाला बिल्कुल राजस्थान में जो मिलने वाली प्याज की कचौड़ी का मसाला होता है ना, बिल्कुल वैसा ही बनेगा। तो बेसन को थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसमें हम सभी मसाले डालेंगे। तो थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ पे गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी पाउडर डाल रहे हैं और साथ में इसमें हम आमचूर पाउडर भी डाल देंगे। और सभी मसालों को हम बेसन के साथ दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं। ट्रेडिशनली जो प्याज की कचौड़ी बनाई जाती है वो फ्राई करके मैदे से बनाई जाती है, लेकिन आज हम घर की बची हुई रोटियों से बहुत ही टेस्टी pyaz kachori का मसाला बना के रोल्स बनाएंगे, जो कि देखने में तो काफ़ी यूनिक लगेगा ही और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मुझे ग्रो करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो बस इस तरीके से मसाले भुन गए हैं और चलिए अब इसमें हम डालते हैं बारीक कटे हुए प्याज और साथ में यहाँ पे हम थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल देते हैं, जिससे कि थोड़ा सा तीखापन आएगा, खाने में बहुत अच्छा लगेगा। और प्याज को हमें तब तक भुनना है जब तक कि ये हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे हमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भुनना होता है, सिर्फ तीन से चार मिनट ही भुनेंगे, जिससे कि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो भुनते हुए आप देख रहे हैं ना मसालों का कितना बढ़िया सा कलर आया है और बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। प्याज हल्के से सॉफ्ट भी हो गए हैं, तो बस हम और नहीं भुनेंगे। इसी समय इसमें हम बाइंडिंग के लिए डालते हैं दो Medium size के उबले हुए आलू, जिसे मैंने बिल्कुल अच्छे से मैश कर लिया है। और साथ में हम यहाँ पर हींग भी डाल रहे हैं, इसे ज़रूर डालिए, इससे बहुत अच्छी सी खुशबू आती है। और फिर इसमें हम डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग सादा नमक और साथ में हम काला नमक भी डाल देते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं कसूरी मेथी। और अब हमें सभी मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। आलू को इस तरीके से मैश करते हुए हम अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर बाइंडिंग के लिए बहुत ज़्यादा आलू नहीं ऐड करना है। जो ट्रेडिशनली प्याज की कचौड़ी बनती है उसमें आलू ज़रूर ऐड किया जाता है, जिससे कि टेस्ट तो अच्छा आएगा ही, साथ में अच्छी सी बाइंडिंग भी आएगी। तो बस यहाँ पे ये देखिए मैंने सभी मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है और मसालों की बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, हमारा मसाला रेडी हो गया है। फ्लेम को बंद करते हैं और लास्ट में इसमें हम डालते हैं धनिया पत्ती और थोड़ा सा यहाँ पे खट्टापन देने के लिए नींबू का रस डालेंगे और सभी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्याज का बहुत ही टेस्टी चटपटा सा मसाला रेडी हो गया है। इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब pyaz kachori roll बनाने के लिए चलिए लेते हैं रोटियां। तो ये रात की बची हुई रोटियां हैं जो कि मैं अक्सर ज़्यादा बना के रखती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ ये pyaz kachori roll काफ़ी हिट है, लोग बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए इसे बनाने के लिए लेते हैं एक रोटी और अब इसके ऊपर स्प्रेड करते हैं हम हरी चटनी। तो यहाँ पे चटनी का बहुत ज़्यादा मोटा लेयर स्प्रेड नहीं करना है और ध्यान रखना है कि जो चटनी है ना वो पतली नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी गाढ़ी चटनी का ही हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। हरी चटनी बनाने की बहुत ही इजी सी रेसिपी मेरे चैनल पर है, जिससे कि आपकी चटनी का कलर भी बहुत मस्त आएगा, खाने में टेस्टी भी लगेगी। तो इसकी रेसिपी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप इसे ज़रूर देखिए। और हरी चटनी स्प्रेड करने के बाद अब हम प्याज का मसाला लेते हैं और इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए हम एक रोल बना लेंगे। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, रोल बनाते समय बिल्कुल भी टूट नहीं रही है, बहुत अच्छी सी बाइंडिंग आई है। और चलिए अब इसे हम रोटी के एक साइड में रखते हैं और अब हमें इसका रोल बनाना है तो हम इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे। अगर आप इसके रोल नहीं बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को आज मैं एक और तरीके से बताऊंगी जो कि बहुत ही ईजी और इंटरेस्टिंग सी है, मिस नहीं कीजिएगा, ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पे हमें परफेक्ट रोल बनाने के लिए एंड्स को सील करना है। तो सील करने के लिए हम एक पेस्ट बनाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है गेहूं का आटा और इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा पानी और बिल्कुल अच्छे से मिक्स करके ये मीडियम थिक पेस्ट बना लेंगे। तो बस इसी पेस्ट का इस्तेमाल हम यहाँ पे एजेस में करते हैं, जिससे कि जो रोटी है बहुत अच्छे से सील हो जाएगी और इसे सेकना बहुत आसान हो जाएगा और फिलिंग बाहर नहीं निकलेगी। यहाँ पे रोल बनाने के बाद देख रहे हैं कि दोनों साइड्स खाली दिख रहे हैं तो दोनों साइड को फिल करने के लिए हम यहाँ पे एक्स्ट्रा मसाला और लगा देते हैं। तो इस तरीके से हमारा एक रोल रेडी हो गया है और चलिए अब इसे हमें सेकना है तो सेकने के लिए हम लगाते हैं इसके ऊपर बटर। बिल्कुल अच्छे से हम चारों ओर बटर लगा देंगे, जिससे कि ये एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनेगा, खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। आप यहाँ पे चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बस बटर लगाने के बाद इसे हम गर्म तवा के ऊपर रखेंगे। और सेम उसी तरीके से मैंने दूसरा रोल भी बना लिया है, इसके ऊपर भी हम इस तरीके से बटर लगाकर तवा के ऊपर रखते हैं। ऊपर की साइड मैंने बटर नहीं लगाया था तो ऊपर की साइड भी हम थोड़ा सा बटर लगा लेते हैं और इसे हम उलट पलट कर मीडियम लो फ्लेम पर रखकर सेकेंगे जब तक कि ये चारों ओर से अच्छे से सेक ना जाए। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे पलट दिया है और कितने अच्छे से ये वाला साइड थोड़ा सा लाल हो गया है। हमें चारों ओर से इसे अच्छे से सेकना है तो बीच बीच में पलटते हुए ही इसे सेकते जाइए ताकि हर एक जगह से ये इवन ब्राउन हो जाएगा। सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में ये आसानी से सिक जाता है और बहुत ज़्यादा हमें हाई फ्लेम पर रखकर भी नहीं सेकना है और बहुत लो फ्लेम पर भी नहीं सेकेंगे। मीडियम फ्लेम पर रखकर सेकेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्पी भी होगा, कलर भी बहुत अच्छा आएगा और टाइम भी नहीं लगेगा ज़्यादा सेकने में। आप चाहें तो इन रोल्स को तवा पे ना सेक कर ग्रिलर में भी ग्रिल कर सकते हैं तो भी ये बहुत बढ़िया बनते हैं। और अगर आप मुझसे कुकिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे कोर्सेज़ हैं जिसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री है। तो इसके लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐप को डाउनलोड ज़रूर कीजिए। तो ये देखिए मैंने दोनों रोल्स को बहुत ही अच्छे से उलट पलट के सेक लिया है और कितना बढ़िया सा कलर आया है। तो कभी-कभी घर में एक्स्ट्रा रोटियां बच जाती हैं और कुछ समझ नहीं आता है क्या करें, तो ये वाला रोल आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और चलिए इसे हम दूसरे तरीके से कैसे बनाएं ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया एक रोटी, इसके बीच में हम स्प्रेड करते हैं हरी चटनी। आप यहाँ पे अपनी मनपसंद कोई भी सॉस स्प्रेड कर सकते हैं और ऊपर से हम लगाते हैं pyaaz का मसाला और इस तरीके से बिल्कुल इवनली चारों ओर स्प्रेड कर लेंगे और हाथों से प्रेस कर लेंगे जिससे कि ये अच्छे से स्टिक हो जाएगा। और अब इसे हमें यहाँ पे चीज़ी बनाना है तो ऊपर से हम ग्रेट करते हैं थोड़े से चीज़। तो यहाँ पे आप मोज़रेला चीज़ या फिर प्रोसेस चीज़, आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं जो खाना पसंद करते हैं और जितना ज़्यादा आपको खाना है उस हिसाब से यहाँ पे चीज़ स्प्रेड कर सकते हैं। तो बिल्कुल बढ़िया से यहाँ पे मैंने इसे चीज़ी बना लिया है और ऊपर से हम दूसरी रोटी लगाते हैं तो इसके ऊपर फिर से हम हरी चटनी स्प्रेड करेंगे। आप चाहें तो इस समय इस रोटी के ऊपर टोमेटो केचप भी लगा सकते हैं और बिल्कुल सैंडविच की तरह हम दूसरी रोटी को फिलिंग के ऊपर इस तरीके से रखेंगे। और चलिए अब इसे भी हमें सेकना है तो ऊपर से बिल्कुल अच्छे से हम बटर लगाते हैं और गरम तवा के ऊपर रख कर इसे भी हम उलट पलट के सेकेंगे। बिल्कुल अच्छे से दोनों साइड मक्खन लगाएंगे जिससे कि बहुत ही क्रिस्पी सी बनेगी, खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगी। और जो फिलिंग आज मैंने बनाया है ना, इसका इस्तेमाल आप चाहें तो ब्रेड के ऊपर भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने उलट पलट के सेक लिया है और बिल्कुल पराठे की तरह ये काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। और इसका जो टेस्ट आता है ना, बिल्कुल स्टफ़ पराठे की तरह आता है। तो अगर आपको स्टफिंग करके रोल करने में प्रॉब्लम होती है ना, तो इस तरीके से आप चाहें तो सैंडविच की तरह दो रोटियों को सेक कर भी बना सकते हैं स्टफ़ पराठा। तो जो लोग बिगनर हैं उनके लिए ये वाला तरीका बहुत आसान है। तो बची हुई रोटियों से बहुत ही मस्त हमारे रोल्स बन के रेडी हो गए हैं और साथ में ये सैंडविच भी बन के रेडी हो गई है। और चलिए अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो कट करने के बाद ये देखिए जो मैंने सैंडविच बनाया था ना, बहुत ही चीज़ी दिख रही है, बिल्कुल गर्मा गर्म है और जो मसाला है उसकी बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। और चलिए अब हम रोल को भी कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा जो रोल है कितना अच्छा लग रहा है, अंदर जो फिलिंग है, जो टेक्सचर है बहुत ही कमाल का आया है, काफ़ी मसालेदार दिख रहा है और कोई भी नहीं कहेगा कि इसे आपने बची हुई रोटियों से बनाया है। तो है ना कमाल की रेसिपी। आपको कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम्म, अच्छी बनी है।
तो अगर आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो कमेंट में अच्छी बनी है ज़रूर लिखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इससे पहले मैंने गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी सी लिट्टी बनाई थी और साथ में चोखा भी बनाया था, तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।